अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं bakra Eid special बढ़िया सी कलेजी मसाला, एकदम चटपटी सी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी qaleji ka salan बनाते हैं आज का। चलिए, कलेजी साफ करने के दो तरीके हैं। एक तरीका मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोड कर रखा है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देती हूँ कि कलेजी साफ कैसे करते हैं, वो भी एक तरीका है। अच्छा, यहाँ मैं दूसरे तरीके से कलेजी साफ कर रही हूँ। तो ये मैंने पीसेस कर लिए हैं कलेजी के, इसमें मैं पानी डाल देती हूँ। बस जहाँ तक उतना ही पानी डालिए जितना बस आपकी ये जो कलेजी है ये सारी मौज हो जाए। उसके अंदर मैं डाल देती हूँ दो टेबल स्पून विनेगर। अब आपके पास विनेगर नहीं हो तो एक छोटा सा नींबू लीजिएगा और उसे निचोड़ कर डाल दीजिएगा और एक बार मिक्स कर लीजिए और इसे तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए साइड पर रख दीजिए। जब पंद्रह मिनट हो जाए, ये देखिए पंद्रह मिनट हो गई है, तो अब इसे कंप्लीटली पाँच छः पानी से धो लीजिए। तो मैंने पांच पानी से धो लिया, अब ये छठा पानी मैं आपके सामने डालकर दिखा रही हूँ। इसे फिर से छठे पानी से धो रही हूँ सो that जो भी गंदगी हो, जो भी लगा वगा हो या खून वगैरह हो तो वो सारा साफ हो जाए। अब मैं इसे भी धोकर साइड पर रख देती हूँ। अब एक कढ़ाई या फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए। जब अच्छा तेल गर्म हो जाए तो मीडियम साइज की प्याज को स्लाइस करी हुई डालकर इसे फास्ट आंच पर बार-बार चलाते हुए तब तक फ्राई करें जब तक बस कलर चेंज होना शुरू ही हो, वहां तक ही आपने फ्राई करना है। जब कलर चेंज होना शुरू हो तो आप एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और उसे भी डालकर बहुत अच्छे से भूनिए। तब तक भूनिए जब तक इसके कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती तब तक। एक टमाटर को पीस कर डाल दीजिए या बारीक काट कर डाल दीजिए। मैंने पीस कर डाला है। चूल्हा फास्ट आंच पर है, आप चाहे तो मीडियम भी कर सकते हैं और एक दो मिनट तक इसे भून लीजिए। एक दो मिनट हो जाए, यहाँ मैं डाल देती हूँ आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चाय के चम्मच धनिया पाउडर, दो छोटी चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आप कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार स्पाइस को कर सकते हैं। एक छोटा चाय का चम्मच टिक्का मसाला। अच्छा, टिक्का मसाला मैं बाजार का ले रही हूँ, आप चाहे तो घर का भी ले सकते हैं। वैसे इस घर का बना हुए की रेसिपी लिंक मेरे चैनल पर है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। आधा छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर, सबको मिक्स कर लीजिए और वन फोर्थ कप पानी मैं ये मिक्सर जार के अंदर चलाकर इसमें डाल देती हूँ और इसे मिक्स कीजिए और चूल्हे मीडियम करके इसे बार-बार चलाते हुए ये मसाले को भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता। चलिए, अच्छा तेल छूट चुका है तो मैं फिर से वन फोर्थ कप जितना पानी डालकर इसे एक बार चला लेती हूँ। एक अच्छा उबाल आ जाता है तो ढककर स्लो आंच पर पकने देती हूँ सो that मसाले और टमाटर और ज़्यादा अच्छे से भुना जाए। दो चार मिनट लगेगी। चलिए दो चार मिनट हो चुकी है, तेल छूट चुका है और बढ़िया सा मसाला भून चुका है, टमाटर भी अच्छे भून चुके हैं। तो यहाँ पर मैं वन फोर्थ कप दही डाल देती हूँ और चूल्हे को कर दीजिए फास्ट आंच और इसे बार-बार चलाते हुए भून लीजिए दही को एक मिनट तक। अच्छा, ये दही ना ही खट्टी है ना ही मीठी है और रूम टेम्परेचर पे ये दही है। अब जब एक मिनट आप इसे अच्छा भून ले फास्ट आंच पर, बार-बार चलाते रहिएगा नहीं तो कडलअप हो जाएगी।
उसके बाद स्लो आंच कर दीजिएगा और ढक कर ये जो दही है उसको भी थोड़ा भुनने दीजिए। तब तक भुनिए जब तक तेल अच्छे से छूट नहीं जाता, उसे भी तीन चार मिनट लगेगी। चलिए दही भी बहुत अच्छे से भून चुकी है, चार पाँच मिनट हो चुके हैं, तो मसाला भी और ज़्यादा बेटर तरीके से भून चुका है। तो आप चाहें तो चूल्हा फास्ट आंच कर सकते हैं, बट मैं मीडियम आंच कर दी हूँ। और ये जो कलेजी है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर सारी डाल दीजिए, हमारी साफ़ करी हुई कलेजी है। और इस तरीके से आप साफ़ कर दें तो बिल्कुल भी बास नहीं आती और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी क्लीन हो गई थी। अब इसे बार बार चलाते हुए मीडियम आंच पर तीन चार मिनट तक भून लीजिए। आप दरमियान में देखेंगे इसका पानी छूट रहा है, कोई बात नहीं, बस बार बार चलाते रहिएगा कि नीचे मसाला लगे ना। जब तीन चार मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और इसे ढक कर तकरीबन सात मिनट तक पकने दीजिए स्लो आंच पर। या अल्लाह, वैसे <laughs> मैंने शेयर ही नहीं किया कि कितने किलो कलेजी है ये। ये आधा किलो कलेजी है जिसमें एक दो गुर्दे भी डाले हुए हैं। चलिए सात मिनट हो चुकी है और अब खोल लेते हैं। चूल्हे को कर दीजिए मीडियम आंच और इसमें हरी मिर्च डाल दीजिए। मैं यहाँ पर दो हरी मिर्च डाल रही हूँ स्लिट मारकर, आप चाहें तो तीन या चार भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए, यानी कि हरा धनिया। एक छोटे चाय का चम्मच मैं कसूरी मेथी को डाल देती हूँ और आधा छोटे चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर डाल दीजिए। चूल्हा मीडियम पर है, इसे बार बार चलाते हुए दो तीन मिनट तक भून लीजिए, क्योंकि ये मसाला डाला है तो भुनना चाहिए ना। इसी के दरमियान में नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, क्योंकि हमने तो डाला ही नहीं था, एंड में ही डालिएगा, नहीं तो हमारी जो कलेजी है वो बट्ठर हो जाती है। दो तीन मिनट तक आप अब आप भून लें तो आप इसी तरीके से इसे कहते हैं सूखा हुआ आ, हमारे qalejee ka salan. अब आप चाहें तो इस समय चूल्हे को कर सकते हैं आप बंद, और यहीं पर ही आप इसे दो तीन मिनट पका लें मीडियम आंच पर, और ऐसा तेल छूटने लगे तो भुना सा आपको qalejee ka salan मिल चुका है। बट मैं थोड़ा सा ग्रेवी वाला करना चाहती हूँ, तो दो तीन मिनट के बाद यहाँ मैं डाल देती हूँ आधा कप पानी। आप चाहें तो वन फोर्थ कप भी डाल सकते हैं, आप चाहें तो आधे कप से थोड़ा सा कम डाल सकते हैं। अब इसे एक बार चला लीजिए। अब मीडियम आंच तो ही, आप चाहें तो फास्ट आंच करके इसमें एक उबाल खिला लीजिए। एक उबाल आ जाता है, स्लो आंच करके इसे तीन चार मिनट तक दम पर ढककर पकने दीजिए। चलिए तीन चार मिनट हो चुकी है, तेल ऊपर आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो बढ़िया सी मेरी कलेजी थोड़ी सी हल्की थिक थिक ग्रेवी के साथ बन चुकी है। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ी सी कोतमीर यानी कि हरा धनिया और ऊपर से डाल सकते हैं खुशबू के लिए। और मैं एक तोड़कर भी दिखा देती हूँ। और चूल्हा मैंने पहले कर दिया बंद, और ये आप देख सकते हैं बहुत गर्म है। आ माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार और सुपर सॉफ्ट बनी है। इसी तरीके से बनाइएगा, बहुत मज़ा आएगा बकरीद के टाइम पे। और अब मैं इसे गर्मा गर्म निकाल लेती हूँ और सर्व करती हूँ। तो ये बन गई हमारी बढ़िया सी मज़ेदार सी masaledar kaleji masala, एकदम बढ़िया मज़ेदार सा। आप इसे चाहे तो रोटी पराठा, फुल्का, बटर नान, रुमाली रोटी या फिर लच्छा पराठा के साथ भी सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक्स मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ। मैंने मेरे चैनल पर बनाकर शेयर की है, तो लिंक सारे डिस्क्रिप्शन के अंदर है, चेक कर लीजिएगा।
इस रेसिपी में स्पाइस अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, चाहे वो हरी मिर्चियाँ हो या लाल मिर्ची का पाउडर हो। अच्छा इसी तरीके से मैंने बकरी ईद स्पेशल यानी कि mutton recipes मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।